हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। इस वीडियो में हम geography और environment का वीकली करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। आइए देख लेते हैं आज कौन-कौन से टॉपिक डिस्कस करेंगे। एक टॉपिक है राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य, दूसरा है मोटा अनाज सम्मेलन, तीसरा है विदेशी घास, चौथा है एजूजेंथली और फिफ्थ टॉपिक है सिडोमोग्रस सुधी। पहला टॉपिक है राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य। ये न्यूज में क्यों है? क्योंकि एमपी गवर्नमेंट ने अवैध रेत उत्खनन से छुटकारा पाने के लिए रेत उत्खनन की अनुमति देने, कुछ क्षेत्रों में रेत उत्खनन की अनुमति देने की योजना बनाई है। ये 2006 से रेत उत्खनन राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य में प्रतिबंधित कर दिया गया था। ये राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य अवस्थिति कहाँ है इसकी? ये एक ट्राई जंक्शन पे है जो कि एमपी, राजस्थान व उत्तर प्रदेश के ट्राई जंक्शन पे अवस्थित है। इस अभ्यारण्य में कुछ संकटग्रस्त और दुर्लभ प्रजातियों का अधिवास पाया जाता है। कौन वो कौन कौन से प्रजातियां हैं? घड़ियाल, गंगा डॉल्फिन, मगरमच्छ व कछुओं की कुछ प्रजातियां पाई जाती हैं। सेकंड टॉपिक है राष्ट्रीय मोटा अनाज सम्मेलन। मोटा अनाज इसको इंग्लिश में मिलेट्स कहते हैं। ये 2022 में हुआ। यह खाद्य व प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय द्वारा आयोजित किया गया था। इस सम्मेलन का थीम क्या था? भारत के लिए भविष्य के सुपर फूड्स। अब सुपर फूड क्या होता है? वह फूड जिसमें आयरन, प्रोटीन, विटामिन ए और आयोडीन की प्रचुर मात्रा पाई जाए, उसे हम सुपर फूड कहेंगे। आइए देख लेते हैं मोटा अनाज क्या है। मोटा अनाज उसे कहते हैं जो छोटी बीज वाली फसलें होते हैं, जिनका उपयोग हम मानव खाद्यान्न व पशु के चारे दोनों के रूप में करते हैं, उसे हम मोटा अनाज कहते हैं। मुख्य मोटे अनाज कौन-कौन से हैं? ज्वार, बाजरा व रागी। ये मोटे अनाज खरीफ की फसल होते हैं जिन्हें हम जुलाई से अक्टूबर के बीच में उपजाते हैं। यह उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, गुजरात व हरियाणा के शुष्क व अर्ध शुष्क क्षेत्रों में उगाई जाने वाली फसल है। इनका महत्व क्या है? ये इम्पोर्टेंट है UPSC के लिए, एमसीक्यू इससे बना सकता है। कार्बन संचय करने की क्षमता होती है मोटे अनाजों में। फसल तैयार होने में समय कम लगता है। यह मानव खाद्य व पशु चारा दोनों के लिए उपयोगी है। इसमें पानी की आवश्यकता कम होती है, मशीनीकरण भी कम होता है और इसमें पोषण स्तर उच्चतम होता है। भारत की स्थिति क्या है मोटे अनाज को लेकर? विश्व में मोटे अनाज का पांचवां सबसे बड़ा निर्यातक है भारत और वैश्विक उत्पादन में 41% भारत ने उत्पादित किया था। कब? 2020 में।
थर्ड टॉपिक है, काजीरंगा राष्ट्रीय टाइगर रिजर्व में विदेशी घास मिली है, जो कि काफ़ी समय से उस अभ्यारण्य को, सॉरी, काजीरंगा राष्ट्रीय टाइगर रिजर्व को दूषित करने में उसका दोषी पाया गया है। पहला है इम्पोमिया, ये साउथ अमेरिका की नेटिव स्पीसीज है। इसे हिंदी में हम बेशरम का पौधा भी कहते हैं। आप लोगों ने इसको नदी नालों के किनारे देखा होगा। इसे, इसका नाम क्या है? इम्पोमिया। इसे हम बेशरम का पौधा भी कहते हैं। दूसरा है मिमोसा, यह सेंट्रल और साउथ अमेरिका की नेटिव स्पीसीज है, जिसे हम छुई मुई के नाम से भी जानते हैं। तीसरी घास है लैंटाना, इसे ये साउथ अमेरिका की ही नेटिव स्पीसीज है। इसे सजावटी पौधे के रूप में अंग्रेज लाए थे। कहाँ से? साउथ अमेरिका से। इसे हम पंचपुष्पी भी कहते हैं। और चौथा है पार्थेनियम, यह नॉर्थ अमेरिका की स्पीसीज है और यह 1950 के दशक में जब भारत में गेहूं का उत्पादन कम होता था तब हम अमेरिका से गेहूं का आयात करते थे, उसी के साथ ये घास आई थी। इसे हम कांग्रेस घास या गाजर घास भी कहते हैं। गांवों में इसे नकटे का पौधा भी कहते हैं। अगला टॉपिक है भारतीय जल क्षेत्र में एजूजेंथली मूंगा की चार प्रजातियों को खोजा गया है। अभी एजूजेंथली मूंगा क्या होता है? एजूजेंथली उसे कहते हैं जो सूर्य से नहीं बल्कि प्लवक से अपना पोषण प्राप्त करे, और जूजेंथली सूर्य से अपना पोषण प्राप्त करता है। यह कहाँ खोजी गई है? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में खोजा गया है, जो कि भारतीय जल क्षेत्र के अंतर्गत आता है। इससे पहले ये जापान, फिलीपींस, ऑस्ट्रेलिया के जल क्षेत्र में पाई गई थी। क्या? एजूजेंथली मूंगा इसके पहले सिर्फ और सिर्फ जापान, फिलीपींस व ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती थी और अब भारतीय जल क्षेत्र में भी पाई जाती हैं। कौन कौन सी प्रजातियां पाई पाई गई हैं? एक है ट्रुनिकेटोफ्लेबेलम क्रेसम, इसे टी क्रेसम भी कहते हैं। यह अदन की खाड़ी, फारस की खाड़ी व हिंद महासागर में भी पाई जाती है। दूसरा है टी इनक्रस्टेटम, टी डिनोट करता है ट्रोनिकोफ्लेबेलम को ही। टी इनक्रस्टेटम ये अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में ही पाया जाता है। टी एक्यूलेटम ये भी सिर्फ अंडमान निकोबार द्वीप समूह में ही पाया जाता है। और टी इरेगुलरे ये भी अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की ही नेटिव स्पीसीज हैं। ये तीनों टी इनक्रस्टेटम, टी एक्यूलेटम और टी इरेगुलरे, ये तीनों अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के ही नेटिव स्पीसीज हैं। जबकि टी क्रेसम यह अदन की खाड़ी, फारस की खाड़ी व हिंद महासागर के अन्य क्षेत्रों में भी पाया जाता है।
एजूजेंथली प्रवाल अधिकांश की अधिकांश प्रजातियां गहरे समुद्र में पाई जाती हैं, यानी 200 से 1000 मीटर के बीच में ये पाई जाती हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये उथले जल में नहीं पाई जाती, इनकी कुछ प्रजातियां उथले व तटीय जल में भी पाई जाती हैं। भारत में निम्नलिखित क्षेत्रों में प्रवाल चट्टानें पाई जाती हैं। कौन-कौन से क्षेत्र हैं इसको मैप से समझ लेते हैं। ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह के क्षेत्र में पाई जाती हैं। मन्नार की खाड़ी में, ये पहले, इसके पहले आपको यहाँ से जब आप पूर्व से पश्चिम चलेंगे तो आपको पड़ेगा पाक, पाक की खाड़ी यहाँ पे पड़ेगी। यहाँ पे भी एजूजेंथली प्रवाल चट्टानें पाई गई हैं, या कि और भी प्रवाल चट्टानें जो भी हैं, मुख्य प्रवाल चट्टानें इन्हीं क्षेत्रों में पाई जाती हैं। पाक की खाड़ी, यहाँ पे फिर आपको मन्नार की खाड़ी मिलेगी। उसके बाद आपको लक्षद्वीप समूह में भी प्रवाल चट्टानें पाई जाती हैं और कच्छ की खाड़ी में भी, कच्छ की खाड़ी में आपको प्रवाल चट्टानें पाई जाती हैं। यही मुख्य क्षेत्र हैं जहाँ पे प्रवाल चट्टानें भारत में पाई जाती हैं। लास्ट टॉपिक है स्यूडोमोग्रास सुधी। यह एक जंपिंग स्पाइडर है, कूदने वाली मकड़ी है ये, जो थार मरुस्थल राजस्थान में खोजी गई है। यही इसका इसमें इम्पोर्टेंट लग रहा है कि इसका लोकेशन पूछ सकता है या कि फिर इसका नाम कि स्यूडोमोग्रास सुधी क्या है। यह एक घास का एक प्रकार है या कि कोई पौधा है या कि कोई या कि कोई अन्य मैमल है, लेकिन इसका सही आंसर क्या है, यह एक जंपिंग स्पाइडर है। Thank you, keep learning.